स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल exam-para पर। मैं फार्मासिस्ट रॉबिन सिंह एक बार फिर से आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ KERELA PHARMACIST का पार्ट थर्ड। इस पार्ट में भी आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं, पिछले आपके ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस के दो पार्ट और आ चुके हैं। टोटल आज आपके सिक्सटी क्वेश्चंस जो है इस KERELA PHARMACIST EXAM के कंप्लीट हो जाएंगे और कल एक आ, कल एक पार्ट आपका और आएगा और उसके बाद आपका केरला फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, ये फार्मासिस्ट का जो पेपर है। फिर बढ़ेंगे हम लोग आज के अपने सेशन पे और हमारा जो आज का अगला क्वेश्चन है वो है फोर्टी वन नंबर से, mother clove is an adulterant of. देखिए मदर क्लोव एक अडल्ट्रेंट होता है। अडल्ट्रेंट का मतलब किसी दूसरी चीज़ में मिला देते हैं तो जिस चीज़ में मिलाते हैं उसका अडल्ट्रेंट कहलाता है, जो चीज़ हम लोग अब मिलाएंगे। तो कार्डमम, क्लोव, पिपर या फेनल। सपोज that मान लो कोई चीज़ बिक रही है, जैसे कि clove, the right answer is clove. Clove है, क्लोव बिक रही है। अगर क्लोव को हम इसकी क्वांटिटी कम करना चाहें और इसमें ओरिजिनल की जगह हमने थोड़ा सा लोकल कोई चीज़ मिला दी, या सेम थेराप्यूटिक्स तो होगा नहीं। अगर सपोज that clove का थेराप्यूटिक्स प्रॉपर्टी हंड्रेड है तो जो दूसरी चीज़ मिलाएंगे उसकी थेराप्यूटिक्स जो क्वांटिटी होगी वो कम होगी या शायद हो ही ना, ठीक है, या वो चीज़ हो ही ना, यानी मिलावट कर देना। तो हमने क्लोव में मिला दिया मदर क्लोव को, मदर क्लोव कहा जाएगा एडल्ट्रेंट। अब मदर क्लोव कहा जाएगा एडल्ट्रेंट किसका, क्लोव का, ठीक है। तो वही पूछ रहा है कि mother clove is an adulterant of किसका, तो मतलब किसका एडल्ट्रेंट है, क्लोव का होता है। क्लोव की जगह पे मदर क्लोव हम लोग मिला देते हैं, ठीक है। Tablets are design to exert throat. देखिए इसमें आपसे सीधा सा पूछा जा रहा है कि ऐसी टैबलेट जो बनाई जाती हैं जो अपना एक्शन शो करती हैं थ्रॉट, यानी केवल गले में अपना एक्शन शो करें, तो कौन सी टैबलेट होती है, buccal tablet, sublingual tablet, dental cones या लोजेंजेस। तो the right answer is lozenges. Lozenges जो होती हैं वो गले में जो है केवल थ्रॉट्स में अपना एक्शन शो करती हैं जा करके। आपने देखा होगा जब किसी को कफ की प्रॉब्लम्स होती है तो हम लोग लोजेंजेस वाली टैबलेट लेते हैं जो जा करके रिलीज़ कर देती है, थोड़ा कफ को जो है रिलीज़ करती हैं, ठीक है, इरिटेशन कम कर देती हैं जा करके। तो ये होती हैं हमारी लोजेंजेस जो कि थ्रॉट के लिए स्पेशली बनाई जाती हैं। और बक्कल टैबलेट्स क्या होती हैं, जो जबड़े में रखी जाती हैं, ठीक है। और सबलिंगल क्या होती हैं, अंडर द टंग, यानी जीभ के नीचे रख लेते हैं, जैसे ग्लिसरल ट्राइनाइट्रेट जो नाइट्रेट वगैरह होती है, जैसे डिपिन हमारी आती है, आप सभी लोग डिपिन के बारे में जानते होंगे। डिपिन टैबलेट जो होती है वो अंडर द टंग रखी जाती है, ठीक है। फिर डेंटल कोन्स, डेंटल का मतलब हो गया दांतों के लिए। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, a plant drug which lowers blood pressure. Plant drug कौन सा है जो कि ब्लड प्रेशर को कम करता है, वसाका, नीम, रॉल्फिया या तुलसी। The right answer is rauwolfia. Rauwolfia आपका एक ऐसा प्लांट ड्रग होता है जो कि कम करने में हेल्प करता है ब्लड प्रेशर को। और अगर आपको रॉल्फिया ना मिले, सपोज that रॉल्फिया का जो साल्ट होता है, जैसे रॉल्फिया से प्राप्त होता है रेसरपीन, क्या प्राप्त होता है, रेसर रेसरपीन। तो अगर रेसरपीन आपको मिल जाए तो रेसरपीन जो है वो भी सही आंसर होगा अगर रॉल्फिया नहीं मिलता है तो, और प्लांट से ही मिलता है वो भी, ठीक है। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, the minimum required area to open a retail drug store. देखिए रिटेल ड्रग स्टोर ओपन करने के लिए रिटेल में अगर आपको मेडिकल स्टोर ओपन करना है, ठीक है, मेडिकल शॉप को ओपन करना है, तो आपके पास कि, कितना एरिया होना चाहिए, कम से कम कितने एरिया में आपके आपकी दुकान होनी चाहिए तब आपकी दुकान के लिए अप्रूवल मिलेगा। तो पंद्रह square metre, ten square metre, चालीस स्क्वायर मीटर या साठ स्क्वायर मीटर। तो the right answer is ten square metre, दस स्क्वायर मीटर होना चाहिए या हंड्रेड स्क्वायर फीट के ऊपर होना चाहिए, ठीक है, हंड्रेड पॉइंट समथिंग आपका होना चाहिए, तो सौ स्क्वायर फीट के ऊपर होना चाहिए, तब आपको जो है अप्रूवल मिलेगा मेडिकल स्टोर रिटेल में खोलने के लिए। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। इंटेरिक कोटेड टैबलेट, थोड़ा सा इसमें मिसप्रिंट है, आप लोग इसको थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा, कोटेड है ये आपका, ये इस जगह पे जो है थोड़ा मिसप्रिंट है। Enteric coated tablet are designed to release medicament in. देखिए जो इंटेरिक कोटेड टैबलेट होती हैं वो क्यों डिज़ाइन की जाती हैं कि मेडिकामेंट में, मेडिकामेंट को कहाँ पे रिलीज़ करेंगे जाकर के, स्टमक में, कॉलन में, स्मॉल इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन। जैसा कि आप नाम से इसको समझ रहे हैं, इंटेरिक कोटेड, इंटेरिक कोटेड का मतलब एक तरीके से इंटेस्टाइन में रिलीज़ करेंगे, लेकिन स्मॉल में या लार्ज में, तो the right answer is small intestine, ठीक है। साथ ही साथ आप लोग एक बात और याद रखेंगे कि कभी-कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि इंटेरिक कोटेड टैबलेट का पर्पस क्या होता है बनाने का, इसको हम लोग क्यों बनाते हैं, तो अवॉइड करने के लिए जो भी ड्रग हम दे रहे हैं उसको अवॉइड करेंगे कि वो पेट में जो है स्टमक में, स्टमक में ना डिज़ोल्व हो, वो जा करके सीधे इंटेस्टाइन में डिज़ोल्व हो, हम उसको इंटेस्टाइन में डिज़ोल्व कराना चाहते हैं, और अगर वो स्टमक में डिज़ोल्व हो गई तो वो जो है एक्शन उसका प्रॉपर नहीं मिलेगा, इसलिए स्टमक में डिज़ोल्व जो टैबलेट हमारी डिज़ोल्व ना हो, इस वजह से हम लोग इंटेरिक कोटेड टैबलेट को बनाते हैं, ये पर्पस होता है बनाने का। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Dryer used for the production of milk powder, milk powder को प्रोडक्शन के लिए, मिल्क पाउडर के प्रोडक्शन के लिए कौन से ड्रायर का इस्तेमाल किया जाता है? Tray dryer, drum dryer, spray dryer या tunnel dryer. The right answer is spray dryer, ठीक है, स्प्रे ड्रायर का इस्तेमाल करते हैं प्रोडक्शन ऑफ मिल्क पाउडर में। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Vapicide is an insecticide, Vapicide is an insecticide which is formulated from, जो वेपासाइड होता है वो एक इंसेक्टिसाइड होता है, यानी कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। किससे बनाया जाता है? तुलसी से, नीम से या पायरेथ्रम से या वसाका से। तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं। The right answer is Vapicide is formulated from neem, ठीक है। मॉस्किटो रिपेलेंट के लिए आ जाएगा पायरेथ्रम, ठीक है, मॉस्किटो रिपेलेंट के लिए पायरेथ्रम और वेपासाइड आपका नीम से बनेगा। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Jesuit's bark is the synonyms of, जो जीस्विट्स बार्क होता है वो किसका सिनोनिम्स होता है? सिन्नामन का, कुर्ची का, सिनकोना का या अश्वगंधा का। तो the right answer is cinchona. Cinchona के लिए जो है जो आपका सिनोनिम्स होगा जाकर के वो होगा जी स्वीट्स बार्क, ठीक है, Jesuit's bark is the synonyms of cinchona. Cinchona anti malarial medicine होती है, ठीक है। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Rennin a proteolytic enzymes which is produced in. देखिए रेनिन, आपने रेनिन के बारे में सुना होना, सुना होगा, और रेनिन का काम होता है, अ, मिल्क को डाइजेस्ट करना, ठीक है। और रेनिन जो है आपका, देखिए दो क्वेश्चन बनेंगे अब यहाँ से। रेनिन जो है डिसअपियर हो जाता है ह्यूमन बॉडी से कितने साल के बाद। देखिए अगर रेनिन की आपसे बात पूछी जा रही है तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे कि rennin a proteolytic enzyme which is produced in liver, brain, spleen, kidney. The right answer is kidney, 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 ठीक है। ये आपका राइट आंसर हो गया जाकर के किडनी। तो ये rennin is a proteolytic enzyme, protein को डाइजेस्ट करेगा और ब-, बड़ों, बड़ों में ये प्रोटीन को डाइजेस्ट करेगा, बड़ों में प्रोटीन को डाइजेस्ट करेगा और जो है किडनी से सिक्रीट आउट होगा या किडनी में सिक्रीट आउट होगा। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि रेनिन अ प्रोटियोलिटिक, अ प्रोटियोलिटिक एंजाइम नहीं, आपसे पूछ लिया जाए कि रेनिन एंजाइम्स, अ, जो ह्यूमन बॉडी में डिसअपियर कब हो जाता है, जबकि रेनिन जो है, अ, मिल्क को जो है जब डाइजेस्ट करता है तब वो कब डिसअपियर होता है, मिल्क का पाचन कब तक करता है, तो आप बताएंगे दो साल तक। शुरुआत में two years, after two years rennin जो है आपका वो डिसअपियर हो जाता है ह्यूमन बॉडी से दो साल के बाद। मतलब जब बच्चा होता है, कोई छोटा सा बच्चा होता है दो साल का, दो साल के बाद उसका जो है रेनिन बनना जो है बंद हो जाता है उसकी बॉडी में, और जो, अ, क्या कहते हैं आपका मिल्क का जो डाइजेशन होता है वो आपका रेनिन से ही होता है at the time of two years, है, at the age of two years, दो, दो वर्ष की अवस्था में। और दो वर्ष की अवस्था के बाद रेनिन बनना बंद हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है। An example of potassium sparing diuretics, देखिए K plus sparing diuretic, K plus sparing diuretics में स्पायरोनोलैक्टोन आप सभी लोग जानते होंगे, K plus sparing diuretics spironolactone. लेकिन इसमें से आप बताइए स्पायरोनोलैक्टोन का कोई ऑप्शन ही नहीं, एसिटाजिलोमाइड है, मैनिटॉल है, क्लोरथाइलोडॉन है या ट्राइमेटेरिन है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको दोस्तों आप लोग टिक करिए क्योंकि ये क्वेश्चन आपका आ चुका है एनसीएल फार्मासिस्ट के एग्जाम में और बहुत ही बिन, मतलब बहुत ही बिंदास, बहुत ही मस्त टाइप का जो है क्वेश्चन आया था पेपर, बहुत ही मतलब धांसू टाइप का, समझ रहे हैं ना। तो उसी तरीके का पेपर आने का जो है आपका यहाँ भी चांसेस हैं, उम्मीद है कि उसी तरीके से पेपर आएगा। तो आप लोग इसको जो है इस क्वेश्चन को याद करिए, triamterene is the right answer, ठीक है। ट्राइमेटेरिन क्या है आपका राइट आंसर है। An example of potassium sparing diuretics, potassium sparing diuretics में आपका आता है ट्राइमेटेरिन, ठीक है। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। फिर बढ़ेंगे हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। 51 number of question, alkylating agent used as anti neoplastic drug. Anti neoplastic drug क्या होती है? कैंसर की दवाएं, ठीक है, एंटी नियोप्लास्टिक और एल्कलाइटिंग एजेंट हो, एल्कलाइटिंग एजेंट का मतलब हो गया एक कैटेगरी, ठीक है। तो डॉक्सोरुबिसिन, मीथोट्रिक्सेट, विनब्लास्टिन या nitrogen mustard. The right answer is nitrogen mustard, ठीक है। नाइट्रोजन मस्टर्ड जो होता है एल्कलाइटिंग एजेंट होता है और यूज्ड होता है एंटी नियोप्लास्टिक ड्रग की तरह। फिर बढ़ेंगे abrasive agent used in dentifrices. Dentifrices में एब्रेसिव एजेंट, डेंटिफ्राइसिस मतलब डेंटल प्रिपरेशन, दांतों के लिए जो है मंजन वगैरह आपका जो होता है वो होता है डेंटिफ्राइसिस। तो एब्रेसिव एजेंट जो होता है, एब्रेसिव एजेंट का मतलब जो ऊपर की स्किन को जो है साफ करने का काम करता है जा करके, और ग्रिटल पार्टिकल पाए जाते हैं, दानेदार पार्टिकल पाए जाते हैं, तो उसको कहते हैं एब्रेसिव एजेंट। तो क्या होता है, सोडियम फ्लोराइड होता है, सेलेनियम सल्फाइड होता है, जिंक सल्फेट होता है या कैल्शियम कार्बोनेट होता है। The right answer is calcium carbonate. Calcium carbonate जो होता है आपका एब्रेसिव एजेंट की तरह इस्तेमाल होता है डेंटिफ्राइसिस में। 54 नंबर ऑफ क्वेश्चन पे चलेंगे। Reagent used for the identification of cellulose. देखिए अगर सेल्यूलोज को आइडेंटिफाई करना है तो कौन सा रिएजेंट इस्तेमाल करेंगे, Gaissel reagent, Weinberg's reagent, Dragendorff reagent या Fehling reagent. The right answer is Gaissel reagent is used for the identification of cellulose. ठीक है, फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। Drug used in uterine inertia. देखिए यूट्रीन इनर्शिया में कौन सी ड्रग का इस्तेमाल करते हैं, टर्बिनाफाइन, टायरोथ्रिसिन, मिकोनाजोल या oxytocin. The right answer is oxytocin. Oxytocin का इस्तेमाल करते हैं यूट्रीन इनर्शिया में, और ऑक्सीटोसिन ही आपका लव हार्मोन के नाम से जाना जाता है। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 56 number of question, dimethicone is the another name of या अदर नेम ऑफ। डाइमेथिकॉन का दूसरा नाम क्या है, titanium dioxide, calamine, silicon oil या जिंक स्टेरेट। तो the right answer is zinc, sorry silicon oil. Silicon oil is the right answer. Dimethicone का जो दूसरा नाम है वो है आपका सिलिकॉन ऑयल। तो डाइमेथिकॉन का दूसरा नाम सिलिकॉन ऑयल। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 57 number of question, drug used in ulcerative colitis. तो drug used in ulcerative colitis में कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं अल्सरेटिव कोलाइटिस? अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग याद करिए। सुक्रालफेट, जीफरनेट या मीटोक्लोप्रोमाइड या sulfasalazine. The right answer is sulfasalazine. ठीक है, सल्फासैलाजीन इसका इस्तेमाल होता है अल्सरेटिव कोलाइटिस में, और कभी-कभी आपको प्रेडनिसोलोन भी दे सकता है, तो वो भी राइट आंसर माना जाएगा। ठीक है, सल्फासैलाजीन, मीसैलाजीन और प्रेडनिसोलोन, सल्फासैलाजीन, मीसैलाजीन और प्रेडनिसोलोन ये तीनों ही इस्तेमाल होते हैं अल्सरेटिव कोलाइटिस में, लेकिन आपके सामने ऑप्शन है सल्फासैलाजीन का, अगर ये नहीं मिलता है तो मीसैलाजीन, अगर मीसैलाजीन भी नहीं मिलता तो प्रेडनिसोलोन। फिर बढ़ेंगे देखिए हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। Drug that act by lowering the plasma LDL level. ठीक है, तो एलडीएल अब मैं नहीं बताऊंगा। ड्रग दैट एक्ट्स, ड्रग जो कि एक्ट करती है, लोअर कर देती है प्लाज्मा एलडीएल। ठीक है, तो कौन सी आपकी ड्रग है, लोवास्टेटिन है, लोपेरामाइड है, एस्प्रिन है या क्लोफीब्रेट है। ठीक है, क्लोफीब्रेट। तो the right answer is lovastatin. Lovastatin जो होती है वो लोअर कर देती है प्लाज्मा एलडीएल लेवल। ठीक है, लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, ठीक है। एच डी एल और एल डी एल आपने सुना ही होगा, एच डी एल और एल डी एल। तो जो आपका बैड होता है लाइपोप्रोटीन वो होता है एल डी एल और good lipoprotein H D L, high density lipoprotein और लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। तो लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन को डाउन डिक्रीज करने के लिए, लोअर करने के लिए उसका प्लाज्मा में कंसंट्रेशन हम लोग लोवास्टेटिन का इस्तेमाल करते हैं। 59 नंबर ऑफ क्वेश्चन पे चलेंगे। Other name of regenerated cellulose. Regenerated cellulose का दूसरा नाम क्या है? वूल, हेम्प, सिल्क या rayon. The right answer is rayon. Rayon जो होता है उसको कहा जाता है रीजनरेटेड सेल्यूलोज। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। An example of rapidly acting anticoagulant. देखिए एंटीकोगुलेंट जो कि रैपिडली एक्ट करती है तो कौन सा है? वॉरफेरिन है, फेनिंडोइन है, फेनिंटोइन या प्रोप्रेनोलॉल या हिपैरिन, ठीक है, फेनिंडियोन, फेनिंडियोन है, सॉरी फेनिंडियोन या वारफेरिन, प्रोप्रेनोलॉल या हिपैरिन। तो the right answer is heparin. Heparin जो है आपका रैपिडली एक्टिंग एंटीकोगुलेंट होता है, रैपिडली एक्टिंग एंटीकोगुलेंट होता है हिपैरिन, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आपसे पूछा जाए कि वॉरफेरिन के ओवरडोज को कम करने के लिए क्या देंगे तो आप बता देंगे विटामिन के, और हिपैरिन को ओवरडोज को कम करने के लिए क्या देंगे तो देंगे प्रोटामीन सल्फेट, प्रोटामीन सल्फेट। ये लोग आप लोग जो है इसको लिख लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के 20 क्वेश्चंस। अगर आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, exam-para चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। हम आपके लिए इसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के mcqs लाते रहते हैं, साथ ही साथ फार्मासिस्ट एग्ज़ाम के जो ऑफिशियल पेपर होते हैं वो लाते रहते हैं, साथ ही साथ जो फार्मासिस्ट की वैकेंसीज़ होती हैं उसके बारे में आपको जानकारी देते हैं। तो करना आपको इतना है कि केवल चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और अपने दोस्तों तक शेयर करना है। Thanks for watching the video, thank you so much.